Hello and welcome to the studio traders. IndiGo को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। लास्ट फ्राइडे, सैटरडे, संडे पूरे वीक हम लोगों ने एंजॉय किया। वीक ऑफ था, तीन दिन की छुट्टी थी और मंडे का दिन है आज। आज से हमारा एक नया वीक स्टार्ट हो रहा है। आज के दिन हमने इंडिगो को ट्रेड किया है। इसके अंदर जो हमने अपनी एंट्री ली है 2183.80 पर, एक्चुअली 82 पर एंट्री है, उसको राउंड करते हुए हमने यहाँ पर 80 पर एंट्री इसकी मार्किंग की है। स्टॉप लॉस जो हमने लगाया है वो जस्ट 2188.80 पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। 2188.80 के स्टॉप लॉसेस हैं। टारगेट्स डाउन साइड के हैं। अभी हम टारगेट्स के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग अपनी ट्रेड बुक देख लेते हैं। सो अकाउंट को ओपन करते हैं, espresso, okay, position book, perfect. Total 400 quantities है हमारी 2183.82 रुपीज़ के लेवल्स पर। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है 4689 रुपीज़ का प्रॉफिट है, 5000 रुपीज़ के आसपास का हमारा प्रॉफिट है। एंड ऑर्डर बुक में देख लीजिए टोटल जो uh, यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस जो हमारा लगा हुआ है 2188.80 पर स्टॉप लॉस हमारा, 2188.80 पर स्टॉप लॉस है। और एंट्रीज जो हमें इसके अंदर मिली हैं 2183.82 की हमारी एंट्री। और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है 4000 रुपीज़ के आसपास का हमारा प्रॉफिट है। ओके, सो ओवरऑल ये अपना ट्रेड है जो कि चल रहा है। एंड एक अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो की हमको उम्मीद है इसके अंदर से कि इंडिगो आज हमको एक अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो, एक अच्छा सा प्रॉफिट हमको दिखाएगा आज के दिन। चलते हैं वापस से अपने charts के ऊपर और इसको एक बार एनालाइज करते हैं। ये निफ्टी की मार्किंग्स है, इनको मार्क करके हमने अपने ग्रुप पर शेयर कर दिया था। ये सपोर्ट पॉइंट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट पॉइंट्स हैं। प्राइस अगर एक बार इसके नीचे सस्टेन कर गया तो मुश्किल है अपसाइड की तरफ जाना। आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी स्टॉक हम ट्रेड कर रहे हैं वो स्टॉक, जो इंपॉर्टेंट स्टॉक्स होते हैं हमारी नज़र में, वो स्टॉक्स हम अपने शेयर कर देते हैं। हाँ, कुछ स्टॉक्स होते हैं जिनको हम पब्लिक ग्रुप में शेयर करते हैं, कुछ स्टॉक्स होते हैं जिनको प्राइवेट ग्रुप में ही शेयर करते हैं अपने स्टूडेंट्स ग्रुप में। ओके, अब बारी आती है इंडिगो की कि इंडिगो को किस तरह से हम लोग एनालाइज कर रहे हैं, कैसे हमने इसके अंदर एंट्री ली, स्टॉप लॉस कैसे फाइंड किया, Higher Time frame पर हमने क्या देखा। ओके, चलिए इंडिगो को Higher Time Frame पर या फिर लोअर टाइम फ्रेम पर देखने से पहले एक स्ट्रक्चर है जो कि हम समझते हैं कि सम, समझ में आना ज़रूरी है, उसको देख लेते हैं हम लोग एक बार। देखिए कुछ ड्राइंग्स के माध्यम से हम आपको बताएंगे। अब देखिए जैसे ये एक रेंज है, प्राइस इसको ब्रेक करके अप साइड की तरफ निकला है, यहाँ से ये अप साइड की तरफ चला गया। बट जब प्राइस ने अपनी इस रेंज को, प्रीवियस हाई को जब ब्रेक किया था, यहाँ पर इसके अंदर एक एक्टिविटी हुई थी।
जिससे ये हमको पता चलता है कि इस एक कैंडल, ये वाली जो कैंडल है, इस कैंडल के हाई पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, क्योंकि यहाँ पर जो प्राइस की एक्टिविटीज़ हुई थी वो कुछ इस तरह की थी कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकलना चाह रहा है बट नहीं निकल पा रहा है, फिर यहाँ से अप साइड की तरफ निकलना चाह रहा है, नहीं निकल पा रहा है, फिर डाउन से अप साइड की तरफ निकलना चाह रहा है, नहीं निकल पा रहा है। रिजेक्शंस मिल रहे हैं इसको। अब रिजेक्शंस मिलने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस पॉइंट बनता है, और अगर रेजिस्टेंस है तभी रिजेक्शंस होगा और तभी उसको ब्रेक किया जाएगा और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकलेगा। ओके, तो कई बार हमने देखा यहाँ पर वन वीक से ज़्यादा का समय था कि प्राइस यहाँ से रिजेक्ट हो रहा है। रिजेक्शंस के बाद में अचानक से इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं और price with volume up side की तरफ जाकर के क्लोजिंग कर देता है। क्लोजिंग कर देने के बाद में प्राइस अप साइड की तरफ क्लोज हुआ है और क्लोज होने के बाद में यहीं पर ट्रेवल कर रहा है, अप साइड डाउन साइड अपना ट्रेवल कर रहा है। बट आज के दिन क्या हुआ है इंडिगो के अंदर, इंडिगो ने अपनी जिस एक कैंडल का हाई ब्रेक करके अप साइड की रैली हमको शो की थी इस वाली कैंडल के माध्यम से, आज उसी रेंज के अंदर प्राइस हमको मिल रहा है। उस रेंज के अंदर का मतलब कि ये वाली जो हमारी कैंडल थी, इस कैंडल के अंदर हमें प्राइस मिला। अब जिस एक कैंडल को ब्रेक करके प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया था, उसी रेंज के अंदर हमारा प्राइस डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। यहां पर देखिए दो चीजें देखने वाली होंगी मेरे लिए। प्राइस को अगर डाउन साइड की तरफ गिरना है तो यहां तक वो गिर कर, अब क्योंकि ये रेंज मेरे लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट थी, इसी रेजिस्टेंस को प्राइस सपोर्ट में कन्वर्ट करेगा। Support become resistance, resistance become support. इसको एक पोइम की तरह आप लोगों को याद करना होगा। कल की जो क्लास हुई थी उसके अंदर भी हमने डिस्कशन किया था कि support become resistance, resistance become supports. कब कब मार्केट या किन किन मेथड से हम सपोर्ट पर रेजिस्टेंस या फिर रेजिस्टेंस पर सपोर्ट्स का कंफर्मेशन लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि एक तरह से हमें इस वाले रेजिस्टेंस से यहाँ पर सपोर्ट के कंफर्मेशन मिले। अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो ये क्या करेगा, डाउन साइड की तरफ नहीं गिरते हुए यहीं से प्राइस को अप साइड की तरफ मूव कर दिया जाएगा। बट प्राइस ने क्या किया है कि रेंज को ब्रेक किया है डाउन साइड की तरफ, और आज जो हमारा प्राइस ट्रेवल कर रहा है अपनी इस रेंज के नीचे की दिशा में ट्रेवल कर रहा है, यहां से यहां तक आ गया। हमने क्या किया है कि ये रेंज मार्क करके अपने ग्रुप पर शेयर कर दी। शेयर करने के बाद में हमने इसके अंदर अपनी एक एंट्री ली। यहाँ पर हमारे लिए जो टारगेट्स हमको समझ में आ रहे हैं, प्राइस जब हमारा हाई से एक लो लगाने के लिए आया था तो इसने यहाँ पर एक लो लगाया था, प्लस यही एक स्विंग लो भी था। हमने क्या किया कि आज के टारगेट्स के लिए इन्हीं लोज का यूज़ किया। हमें मालूम है कि जिस कैंडल ने ब्रेकआउट किया था अप साइड की तरफ, ये वाली कैंडल जिसने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट किया था, इस कैंडल का लो भी मेरे लिए एक सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। यहाँ पर भी हम पार्शियली बुकिंग कर सकते हैं अपने टारगेट्स की। अच्छा रेशियो मिलेगा, कुछ बुरा रेशियो नहीं है, ठीक ठाक रेशियो हमको मिल सकता है इस वाली कैंडल पर। बट जिस तरह की उम्मीद हमें आज के मूवमेंट की है कि आज वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमें देखने को मिलेंगे और अगर प्राइस नीचे की दिशा में गिरता है तो ये जो स्विंग्स है ना, यहाँ तक हमारी मार्केट आज ट्रेवल कर सकती है, इस रेंज तक। तो ये तो बात हो गई ड्राइंग्स की। अब क्योंकि ड्राइंग्स में थोड़ा सा क्लियर समझ में आता है, अच्छा समझ में आता है, इसलिए ड्राइंग्स के ऊपर हमने आपको बताया। आते हैं सीधे डेली टाइम फ्रेम पर। देखिए डेली टाइम फ्रेम पर क्या हुआ है। ये वो इंपॉर्टेंट कैंडल है, ओके, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर की ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल है। प्राइस देखिए यहाँ से अप साइड में जाने की कोशिश की गई है। अप साइड में देखिए प्राइस हमारा इतनी बार निकला है, बट फेल ब्रेकआउट करके और वापस से प्राइस हमारा अपनी रेंज के अंदर ही आ गया। अंदर आ जाने के बाद में देखिए यहाँ तक इसने ट्रेवल किया, जिस लोस के पास में हमने आपसे बताया कि हमने टारगेट्स रखे हैं। तो स्विंग लोस को हमने यहाँ पर अपने टारगेट बनाए, प्लस प्राइस ने एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिखाया था वॉल्यूम्स के साथ अपसाइड की तरफ, और अपनी इस वाली कैंडल को ब्रेक करके प्राइस हमारा अपर रेंज पर शिफ्ट हुआ था। बट वापस हमारा प्राइस अपनी उसी रेंज के अंदर आ गया, यानी कि इस वाली कैंडल के अंदर आ गया, और अभी वो उस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर फिर से देखिए कि एक हमारा जो टारगेट बन सकता है वो ये वाली कैंडल बन सकती है, यहाँ तक प्राइस आपका आकर के सपोर्ट ले सकता है। बट उम्मीद ऐसी है कि प्राइस और भी नीचे की दिशा तक गिरना चाहिए। हालांकि मूवमेंट ऑलरेडी हो चुके हैं, बट इंडिगो को देखते हुए कोई मूवमेंट हम इसके अंदर और भी ज़्यादा हम उम्मीद करते हैं कि मूवमेंट अभी और हो सकते हैं, ऐसी उम्मीद है। बट मार्केट होने को कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा दी, एंट्रीज ले ली है, और अब बारी आती है टारगेट्स की। सो मार्केट को जो करना है वो करेगी, हमारा काम एनालिसिस का है, एंट्रीज का है। ओके, सो ओवरऑल अपनी एंट्रीज के पॉइंट्स और हायर टाइम फ्रेम की प्राइस एनालिसिस आई थिंक आपको समझ में आई होगी। लोअर टाइम फ्रेम पर भी एक बार देख लेते हैं। हालांकि हायर टाइम फ्रेम पर जब आप एक बार प्राइस को एनालाइज कर लेते हो तो लोअर टाइम फ्रेम पर इतनी ज़रूरत खैर पड़ती तो है, बट समझ में आसानी से आ जाता है। जैसे कि देखिए मॉर्निंग में इतनी बड़ी एक कैंडल फॉर्म हुई एक सपोर्ट पर, प्राइस ने उसके नीचे जैसे ही ब्रेकआउट किए यहाँ पर हमारी एंट्रीज हुई थी। स्टॉप लॉसेस के लिए हमने क्या किया है कि ये वाली जो कैंडल थी इसके जस्ट हाई पर अपने स्टॉप लॉसेस लगाए हैं। आप इसको और लोअर टाइम फ्रेम पर चलिए, लोअर टाइम फ्रेम एक बार ओपन कर लेते हैं। ये वाली जो कैंडल है ना, ये वाले जो स्विंग्स लगे हुए थे, इस एक कैंडल पर हमने अपने हाइस लगाए थे, बिकॉज मॉर्निंग में मार्केट ने क्या किया था कि यहीं पर स्विंग लगाए थे, ब्रेक करके प्राइस वापस से देखिए अपसाइड की तरफ चला गया और इन्हीं स्विंग्स के नीचे प्राइस ट्रेड कर रहा है अभी। तो ये एक ऐसा पॉइंट है जहां पर मुश्किल है कि प्राइस वापस से ट्रैवल करने के लिए आएगा और अगर आता है तो मेरा एसएल चला जाएगा। हमेशा काउंटेबल स्टॉप लॉस रखिए, मैनेजमेंट के साथ स्टॉप लॉस रखिए। कुछ भी करना है मार्केट के अंदर प्री प्लान्ड होना चाहिए। आपको मालूम है कि मेरा स्टॉप लॉस पाँच हज़ार का है तो पाँच हज़ार का ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं और उससे कम। Okay, so target, stop loss, entry सब कुछ हमने आपको बता दी हैं। अब हम अपने स्टेट को एंजॉय करते हैं, देखते हैं कि डे एंड में हमें क्या देखने को मिलता है इसके अंदर। काफ़ी ठीक ठाक मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है। आज बहुत ज़्यादा इंडिगो वोलेटाइल है। इसमें एक चीज़ रह गई थी बताने के लिए कि Higher Time Frame पर आज के दिन आपको जैसे ही मार्केट क्लोज होगी, सो बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि कल से ज़्यादा आपको आज में वॉल्यूम्स देखने को नज़र आ जाएं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखिए प्राइस हमारा अपनी इसी रेंज के पास में है। अब क्या हो सकता है कि प्राइस यहाँ पर थोड़ा सा हर्डल ले सकता है। इस रेंज को ब्रेक करने के लिए प्राइस में एक वॉल्यूम की ज़रूरत पड़ेगी और ठीक ठाक वॉल्यूम की ज़रूरत पड़ेगी। अगर यहाँ पर वॉल्यूम्स आती है तो Higher Time Frame पर डेली पर हम देखेंगे लास्ट में, तो यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखने को मिल जाएंगे। तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर वॉल्यूम्स की ज़रूरत पड़ेगी प्राइस को और यहाँ पर लास्ट में एक अच्छे खासे वॉल्यूम्स की मूवमेंट हमें देखने को मिल जाएगी। फाइव मिनट्स पर आते हैं, एक अच्छा खासा आपको यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिलेगा, एक हर्डल पॉइंट है ये। चलिए, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है और ऑर्डर बुक में जो स्टॉप लॉस और एंट्री, ठीक है, सभी ऑर्डर्स लगे हुए हैं हमारे। अभी बाइंग का जो ऑर्डर है वो हमें लगाना है। सो प्रॉफिट्स को बढ़ने देते हैं और टारगेट्स की तरफ प्राइस को मूव होने देते हैं। सो कोई मूवमेंट होती तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है नाइन थाउजेंड टेन थाउजेंड तक पहुंच चुका है। ओके, सो देखते हैं क्या होता है। सो Traders, यहाँ पर हमको हमारा पूरा टारगेट अचीव हो गया है। अब हमें यहाँ से बाहर निकलना है। टू वन फोर थ्री ये हमारा टारगेट पॉइंट है। सो यहाँ पर हम बाहर निकल जाएंगे। कॉपी टू वन फोर थ्री। सबसे पहले अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर हम लोग कैंसिल करते हैं। Okay, position book, square off, buy order, paste two one four three, two one four three. Orders निकलने लगे हैं हमारे। <laughs> यही होता है एक्चुअली। जो प्राइस हमारा यहाँ से देखिए टच हुआ है, प्राइस वहीं पर घूम रहा है। इससे पता चलती जो लेवल की जो इम्पोर्टेंस होती है। टू वन फोर थ्री ऑर्डर्स धीरे धीरे निकल रहे हैं अपने। तेरह तेरह क्वांटिटीज अभी शेष बची हुई हैं अपने पास, आठ बची हैं।
सारी क्वांटिटीज निकल गई। ओके, ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं। 2143 पे सारी क्वांटिटीज़ हमारी निकल गई हैं एंड एक भी क्वांटिटीज़ अपनी बची नहीं है। पोजीशन बुक ओवरऑल आज का जो अपना प्रॉफिट है 16,329 रुपीज़ का प्रॉफिट है। प्राइस देखिए उस रेंज के अभी नीचे आ चुका है। हमको हमारा टारगेट और हमारी एनालिसिस ये सही हुई है एंड टाइम देख सकते हैं ग्यारह बजकर पाँच मिनट हुए हैं इस वक्त। ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर हमारा पूरा का पूरा ट्रेड खत्म हो चुका है। अब हम फ्री हैं, हमारे पास पूरा दिन है। अब हम चाहें तो पढ़ सकते हैं बैठ करके, कोई और एनालिसिस अगर हमें करनी है तो हम वो करेंगे। मार्केट से हमारा जो भी आज काम है वो ख़त्म हो गया। Okay, so thank you. And trades को जब भी आप एनालाइज कीजिए, जब भी देखिए, उसके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, एक मेथड्स होने चाहिए आपके पास। आप कैसे स्टॉक सेलेक्ट करोगे, कैसे आपको एंट्री लेनी है, कैसे स्टॉप लॉस लगाने हैं, कैसे टारगेट्स लगाने हैं। एक एक मेथड फिक्स होना चाहिए आपके, आपके पास कि करना क्या है, कैसे करना है। थोड़ा सा समय दीजिए, थोड़ा सा इन्वेस्ट कीजिए समय के ऊपर अपने। ओके, देखिए प्राइस के अंदर उसी रेंज से ग्रीन कैंडल्स का, अ, फॉर्मेशन शुरू हो चुका है। So thank you, good bye and एक डिसेंट प्रॉफिट हमें आज के ट्रेडिंग सेशन में मिला। Okay, so we will meet again.